सुप्रभात बच्चों, आज हम हिंदी पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत पाठ छः चिट्ठी का सफ़र पाठ को पढ़ेंगे। तो बच्चों, पाठ का सारांश इस प्रकार है। पत्र लिखने की परंपरा बहुत पुरानी है। पत्रों का हमारे जीवन में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। पत्र जिसके पास लिखा जा रहा है, उस तक उचित समय पर पहुँच जाए, इसके लिए हम उस पर डाक टिकट लगाते हैं और पूरा एवं ठीक पता लिखते हैं। फिर पते में सबसे छोटी भौगोलिक इकाई से शुरू करके बड़ी की ओर बढ़ते हैं। छोटी से बड़ी भौगोलिक इकाई का मतलब है घर के नंबर के बाद गली मोहल्ले का नाम, फिर गांव, कस्बे, शहर के जिस हिस्से में है उसका नाम, फिर गांव या शहर का नाम। शहर के नाम के बाद पिन कोड लिखा जाता है। पिन कोड लिखने से गंतव्य स्थान का पता लगाने में डाक चाटने वाले कर्मचारियों को मदद मिलती है और पत्र जल्दी जल्दी बांटे जा सकते हैं। पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त 1972 को डाक तार विभाग ने पोस्टल नंबर योजना के नाम से की। पिन शब्द पोस्टल इंडेक्स नंबर का छोटा रूप है। किसी भी स्थान का पिन कोड छः अंकों का होता है। हर अंक का एक खास स्थानीय अर्थ है। उदाहरण के लिए पिन कोड एक एक शून्य शून्य एक छः लें। इसमें पहले स्थान पर दिया गया अंक यानी एक यह बताता है कि यह पिन कोड दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब या जम्मू कश्मीर का है। अगले दो अंक यानी एक शून्य यह तय करते हैं कि यह दिल्ली के उपक्षेत्र दिल्ली का कोड है। अगले तीन अंक शून्य एक छः दिल्ली उपक्षेत्र के ऐसे डाकघर का कोड है जहां से डाक बांटी जाती है। समय के साथ डाक सेवाओं में निरंतर बदलाव और विकास होता रहा है। पुराने समय में कबूतरों के द्वारा संदेश भेजे जाते थे। जब संचार और परिवहन के साधन बेहद सीमित थे, तब हरकारे पैदल चलकर आम आदमी तक चिट्ठी पत्री पहुंचाते थे। राजा महाराजाओं के पास घुड़सवार हरकारे होते थे। इन हरकारों को न केवल हर तरह की जगहों को जगहों पर पहुंचाना होता था, बल्कि डाकू, लुटेरों या जंगली जानवरों से डाक की रक्षा भी करनी होती थी।
आज भी भारतीय डाक सेवा दुर्गम इलाकों तक डाक पहुँचाने के लिए हरकारों पर निर्भर करती है। आजकल संदेश भेजने के लिए नए नए और तेज साधन उपलब्ध है, जिसके परिणाम स्वरूप डाक विभाग पत्र, मनी ऑर्डर, ईमेल, बधाई कार्ड आदि लोगों तक पहुँचा रहा है। यह सोचकर बड़ी हैरानी होती है कि कबूतर जैसा पक्षी संदेशवाहक का काम कैसे करता होगा। दरअसल कबूतर की सभी प्रजातियाँ संदेश ले जाने का काम नहीं करती, केवल गिरहबाज या हुमर नामक प्रजाति को ही प्रशिक्षित करके डाक संदेश भेजने के काम में लाया जा सकता है। उड़ीसा पुलिस आज भी हुमर कबूतरों का इस्तेमाल राज्य के कई दुर्गम इलाकों में संदेश पहुँचाने के लिए कर रही है। कबूतरों की संदेश सेवा बहुत सस्ती है और उन पर खास खर्च नहीं आता है। इन कबूतरों का जीवन पंद्रह से बीस साल का होता है। तो बच्चों, आप प्रस्तुत पाठ को अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब आपको इस पाठ के अंतर्गत आए अभ्यासों को करना है, जैसे नए शब्द, शब्दार्थ, प्रश्नोत्तर इत्यादि। धन्यवाद बच्चों, फिर मिलेंगे।